प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
तीन मई बुधवार। पहला पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र, अध्याय पंद्रह, पद संख्या ये एक से आठ तक। भाइयों, मैं आप लोगों को उस सुसमाचार का स्मरण दिलाना चाहता हूँ जिसका प्रचार मैंने आपके बीच किया, जिससे आपने ग्रहण किया, जिसमें आप दृढ़ बने रहते हैं। और यदि आप उसे उसी रूप में बनाए रखेंगे जिस रूप में मैंने उसे आपको सुनाया था, तो उसके द्वारा आपको मुक्ति मिलेगी, नहीं तो आपका विश्वास व्यर्थ होगा। जो शिक्षा मुझे मिली थी वह मैंने सबसे पहले आप लोगों को सुनाई। वह इस प्रकार है, मसीह हमारे पापों के प्रायश्चित के लिए मर गए, जैसा कि धर्म ग्रंथ में लिखा है। वह कब्र में रखे गए और तीसरे दिन जी उठे, जैसा कि धर्म ग्रंथ में लिखा है। वह कैफस को और बाद में बारहों को दिखाई दिए। फिर वह एक ही समय पाँच सौ से अधिक भाइयों को दिखाई दिए। उनमें से अधिकांश आज भी जीवित है, यद्यपि कुछ मर गए हैं। बाद में वह याकूब को और फिर सब प्रेरितों को दिखाई दिए। सबों के बाद वह मुझे भी मानो ठीक समय से पीछे जन्मे को दिखाई दिए। यह प्रभु की वाणी है।
संत योहन के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय चौदह वाक्य छह से चौदह तक। ईसा ने उनसे कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ। मुझसे होकर गए बिना कोई पिता के पास नहीं आ सकता। यदि तुम मुझे पहचानते हो तो मेरे पिता को भी पहचानोगे। अब तो तुम लोगों ने उसे पहचाना भी है और देखा भी है। फिलिप ने उनसे कहा, प्रभु, हमें पिता के दर्शन कराइए, हमारे लिए इतना ही बहुत है। ईसा ने कहा, फिलिप, मैं इतने समय तक तुम लोगों के साथ रहा, फिर भी तुमने मुझे नहीं पहचाना। जिसने मुझे देखा है उसने पिता को भी देखा है। फिर तुम ये क्या कहते हो, हमें पिता के दर्शन कराइए? क्या तुम विश्वास नहीं करते कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझमें है? मैं जो शिक्षा देता हूँ वह मेरी अपनी शिक्षा नहीं है। मुझमें निवास करने वाला पिता मेरे द्वारा अपने महान कार्य संपन्न करता है। मेरी इस बात पर विश्वास करो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझमें है। नहीं तो उन महान कार्यों के कारण ही इस पर विश्वास करो। मैं तुम लोगों से कहता हूँ, जो मुझमें विश्वास करता है वह स्वयं वे कार्य करेगा जिन्हें मैं करता हूँ। वह उनसे भी महान कार्य करेगा, क्योंकि मैं पिता के पास जा रहा हूँ। तुम मेरा नाम लेकर जो कुछ मांगोगे मैं तुम्हें वही प्रदान करूँगा, जिससे पुत्र के द्वारा पिता की महिमा प्रकट हो। यदि तुम मेरा नाम लेकर मुझसे कुछ भी मांगोगे तो मैं तुम्हें वही प्रदान करूँगा। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, आज हम दो प्रेरितों का पर्व मनाते हैं और वे हैं फिलिप और याकूब। हम लूकस के सुसमाचार के अध्याय छह में और मार्कुस के सुसमाचार के अध्याय तीन में पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु ने अपने प्रेरितों में से बारह लोगों को चुना, नियुक्त किया और उनका नाम रखा प्रेरित। प्रेरित का मतलब है भेजा गया। मार्कुस अध्याय तीन वाक्य चौदह में पढ़ते हैं कि प्रभु ने उनको अपने पास रखा।
ताकि वे सामर्थ्य पाकर सुसमाचार की घोषणा के लिए भेजे जा सके। तो वे हैं प्रेरित। उनमें से एक प्रेरित है फिलिप। फिलिप के बारे में हम यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय एक में पढ़ते हैं कि फिलिप यीशु से मिलने के बाद, यीशु में मसीहा को पाने के बाद अपने मित्र नथनएल के पास जाता है और कहता है कि हमने मसीहा को पाया है जिसके विषय में मूसा ने लिखा है। और नथनएल को यीशु के पास लेके आता है और नथनएल भी यीशु का शिष्य बन जाता है। आज के सुसमाचार में आपने सुना कि फिलिप ने प्रभु से कहा कि प्रभु, हमें पिता के दर्शन कराइए, हमारे लिए इतना ही बहुत है। फिलिप के बारे में हम प्रेरित चरित्र में पढ़ते हैं कि जब शिष्यों पर अत्याचार हुआ था तो फिलिप समारिया जाकर सुसमाचार की घोषणा करने लगा और बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार को प्रकट करने लगा। परंपरा बताती है कि फिलिप अपने दो कुंवारी बेटियों के साथ एशिया माइनर गए और वहां पर सुसमाचार की घोषणा किए और वहां पर क्रूस पर चढ़ाए गए और मार डाले गए। दूसरा प्रेरित जिनका पर्व आज हम मनाते हैं वो है याकूब। हमें प्रेरितों में दो याकूब के बारे में पढ़ने को मिलता है। एक है ज़ेबदी का पुत्र याकूब जो यूहन्ना का भाई था, और दूसरा है जिसका पर्व आज हम मनाते हैं याकूब, जो यूदस थदेउस का भाई था। याकूब के बारे में सुसमाचार में ज्यादा पढ़ने को नहीं मिलता है। आज के पहले पाठ में आपने सुना, कुरिन्थियों के पहले पत्र के अध्याय पंद्रह में संत पौलुस कहते हैं, प्रभु यीशु के पुनरुत्थान के बाद सबसे पहला प्रेरित जिसको प्रभु ने दर्शन दिया वो याकूब है। और नए विधान में याकूब का एक बहुत सुंदर पत्र भी हमें है, मिलता है। और याकूब का पत्र मसीही जीवन के विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश डालता है। विशेष करके व्यवहारिक जीवन कैसा होना चाहिए, हमें किस तरह अपने मसीही जीवन को जीना चाहिए, इसके बारे में याकूब एक बहुत सुंदर पत्र लिखते हैं। हम इन दो प्रेरितों का पर्व आज हम मनाते हैं। हम प्रभु से प्रार्थना करेंगे, जब जब प्रेरितों का पर्व मनाते हैं प्रार्थना करेंगे कि प्रभु हमें भी तो अपने काम में इस्तेमाल करना, सुसमाचार की घोषणा के लिए इस्तेमाल करना। आज का पहला पाठ कुरिन्थियों के पहले पत्र के अध्याय पंद्रह से लिया गया था। अध्याय पंद्रह करीब करीब पूरा अध्याय प्रभु यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बारे में और हमारे पुनरुत्थान के बारे में बताया गया है। संत पौलुस स्पष्ट शब्दों में कहते हैं कि प्रभु यीशु का की मृत्यु और उनका पुनरुत्थान ईश्वर के विधान के अनुसार हुआ है। ये ईश्वर का विधान था, ईश्वर की योजना थी कि यीशु हमारे पापों के लिए प्रायश्चित करें और क्रूस पर मरे।
ये ईश्वर की योजना थी कि यीशु कब्र में रखे जाएँ और उसके बाद तीसरे दिन पुनर्जीवित हो जाएँ। और पुनर्जीवित यीशु ने अपने शिष्यों को दर्शन दिया। संत पौलुस हमें आज इसके बारे में बताते हैं। और आज का सुसमाचार संत यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय चौदह से लिया गया था। ये सारी बातें प्रभु यीशु ने अपने अंतिम ब्यालू के दौरान अपने शिष्यों से कही। और आज के सुसमाचार में प्रभु ने हमें बहुत महत्वपूर्ण शिक्षाएँ दी हैं। सबसे पहली शिक्षा यह है कि प्रभु कहते हैं, मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ, मुझसे होकर गए बिना कोई पिता के पास नहीं जा सकता। प्रभु यीशु स्पष्ट शब्दों में अपने शिष्यों को बताते हैं कि पिता के पास जाने के लिए, ईश्वर के पास जाने के लिए सबसे सुनिश्चित मार्ग मैं हूँ। मैं सिर्फ मार्ग बताने नहीं आया हूँ, बल्कि मैं स्वयं मार्ग हूँ। यानी तुम्हें पिता के पास पहुँचना है तो मेरे जरिए जाना है। दूसरी बात जो प्रभु कहते हैं वो है, मैं सत्य हूँ। पिता के बारे में संपूर्ण सत्य प्रभु यीशु के द्वारा प्रकट हुआ। ईश्वर के बारे में संपूर्ण सत्य प्रभु यीशु के द्वारा प्रकट हुआ। ईश्वर का स्वभाव क्या है, ईश्वर का स्वभू-, स्वरूप क्या है, ईश्वर की क्या योजनाएँ हैं, ये सारी बातें प्रभु यीशु के द्वारा प्रकट हुआ। तीसरी बात प्रभु कहते हैं, मैं जीवन हूँ। प्रभु यीशु इस संसार में ईश्वरीय जीवन, पिता का जीवन लेके आए। प्रभु ने कहा कि मैं इसीलिए आया हूँ उनके जो उनको जीवन मिले, बल्कि परिपूर्ण जीवन मिले। यीशु ने कहा कि पुनरुत्थान और जीवन मैं हूँ, जो मुझ में विश्वास करता है वो मरने पर भी जीवित रहेगा, और जो मुझमें विश्वास करते हुए जीता वो कभी नहीं मरेगा। तो प्रभु यीशु पिता के पास पहुँचने के लिए मार्ग है। पिता के बारे में सत्य है जो प्रकट हुआ यीशु के द्वारा, और प्रभु यीशु के द्वारा ईश्वरीय जीवन हमें प्राप्त होता है। आगे हम पढ़ते हैं, प्रभु यीशु ने कहा कि यदि तुम मुझे पहचानते हो तो मेरे पिता को भी पहचानते हो। लेकिन शिष्य इस बात को नहीं समझ पाए। वाक्य आठ में हम पढ़ते हैं, फिलिप ने उनसे कहा, प्रभु हमें पिता के दर्शन कराइए, हमारे लिए इतना ही बहुत है। एक गहरी बात है। फिलिप के द्वारा एक बहुत बड़ी घोषणा हुई। फिलिप ने कहा कि हमें पिता के दर्शन कराइए, हमारे लिए इतना ही काफी है, इतना ही बहुत है, पर्याप्त है। ये एक सच्चाई है। ईश्वर का दर्शन हर मनुष्य को संतुष्ट करता है। हम संत अगुस्तिन के बारे में पढ़ते हैं, वो पापमय जीवन जी रहे थे।
पापमय जीवन जी रहे थे, वासना का जीवन जी रहे थे, लेकिन यीशु को पाने के बाद वो कहते हैं कि मैंने तुझे पाने में देर कर दी, मैंने तुझे पाने में देर कर दी। वास्तव में ईश्वर के दर्शन ही हमें संतुष्ट और संतृप्त कर सकता है। फिलिप ने कहा, प्रभु हमें पिता के दर्शन कराइए, हमारे लिए इतना ही काफी है। जवाब में प्रभु ने कहा, फिलिप, मैं इतने समय तक तुम, तुम लोगों के साथ रहा, फिर भी तुम मुझे नहीं पहचाना। मैं तुम लोगों के साथ रहा, तुम मुझे पहचान नहीं पाए। आगे प्रभु कहते हैं, बहुत बड़ा सत्य, जिसने मुझे देखा है उसने पिता को भी देखा है। प्रभु स्पष्ट शब्दों में कहते हैं, जिसने मुझे देखा है उसने पिता को भी देखा है। यीशु में हमें पिता के दर्शन मिलते हैं। यीशु में हमें पिता दिखाई देता है। यीशु में हमें पिता का प्रेम दिखाई देता है। यीशु में हमें पिता का स्वभाव और स्वरूप दिखाई देता है। उत्पत्ति ग्रंथ में हम पढ़ते हैं कि ईश्वर ने मनुष्य को अपना प्रतिरूप बनाया। वह प्रतिरूप जिसमें हम हर मनुष्य बनाए गए, लेकिन हमारे रूप विकृत हो गया है, वो प्रतिरूप यीशु है। यीशु में ईश्वर का प्रतिरूप है। यीशु में ईश्वर नजर आता है। यीशु के हर एक शब्द के द्वारा, हर एक कार्य के द्वारा ईश्वर प्रकट होता है। इसलिए प्रभु यीशु खुलेआम में घोषित कर पाए, जिसने मुझको देखा है उसने पिता को भी देखा है। आगे प्रभु इसी बात को स्पष्ट करते हैं, क्या तुम विश्वास नहीं करते कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझमें है? मैं पिता में हूँ और पिता मुझमें है। मुझमें निवास करने वाले पिता मेरे द्वारा अपने महान कार्य संपन्न करता है। प्रभु कहते हैं कि तुम मेरे चमत्कारों को देखते हो, बड़े-बड़े चमत्कारों के तुम साक्षी हो, लेकिन ये जानो ये मैं नहीं कर रहा हूँ, बल्कि पिता जो मुझमें निवास करता है मेरे द्वारा करता है। आगे प्रभु वाक्य बारह में कहते हैं, मैं तुम लोगों से कहता हूँ, जो मुझमें विश्वास करता है वह स्वयं वे कार्य करेगा जिन्हें मैं करता हूँ, और वह उनसे भी महान कार्य करेगा।
एक बहुत बड़ी प्रतिज्ञा है, एक सच्चाई है। प्रभु कहते हैं कि पिता की पिता मेरे द्वारा कार्य करता है, उसी तरह जो मुझमें विश्वास करेगा वो वो सारे कार्य करेगा जो मैं करता हूं। प्रभु यीशु ने बड़े-बड़े कार्य किए, रोगियों को चंगा किया, अबदूतों को निकाला, पानी को अंगूरी में बदल दिया, पांच रोटियों से पांच हजार से भी ज्यादा लोगों को खिलाया, मृतकों को जिलाया, पानी पर चले, बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार और चंगाइयां प्रभु ने प्रकट की। प्रभु कहते हैं मैं तुम लोगों से कहता हूं, जो मुझ में विश्वास करता है वो स्वयं वे ही कार्य करेगा। और आगे प्रभु क्या कहते हैं, मैं जिन्हें मैं करता हूं वह उनसे भी महान कार्य करेगा। हम प्रेरित चरित्र में पढ़ते हैं, प्रेरित चरित्र में पढ़ते हैं कि पेतरुस जहां से गुजरते थे, अध्याय पांच में, पेतरुस जहां से गुजरते थे लोग रोगियों को ले आकर मार्ग के दोनों तरफ डाल देते थे। पेतरुस की मात्र छाया पड़ने पर वे चंगे हो जाते थे। सुसमाचार में कहीं भी हम नहीं पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु के साथ ऐसा हुआ है। जो प्रभु ने किया उससे भी महान कार्य प्रभु ने मृतकों को जिलाया। प्रेरित चरित्र में हम पढ़ते हैं कि शिष्य भी मृतकों को जिलाए। आज भी जो यीशु पर विश्वास करता है और यीशु के नाम पर यह कार्य करता है, उसके जीवन में भी प्रकट होता है कि बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार प्रकट होते हैं। प्रभु कहते हैं मैं तुम लोगों से कहता हूं, जो मुझ में विश्वास करता है वो स्वयं वे कार्य करेगा जिन्हें मैं करता हूं, वह उनसे भी महान कार्य करेगा। आगे प्रभु कहते हैं तुम मेरा नाम लेकर जो कुछ मांगोगे मैं तुम्हें वही प्रदान करूंगा। तुम मेरा नाम, नाम लेकर जो कुछ मांगोगे मैं तुम्हें वही प्रदान करूंगा, जिससे पुत्र के द्वारा पिता की महिमा प्रकट हो। यदि तुम मेरा नाम लेकर मुझसे कुछ भी मांगोगे तो मैं तुम्हें वही प्रदान करूंगा। प्रभु यीशु अपने शिष्यों को अपने सामर्थ्य से भरते हैं। अपने वचनों के द्वारा प्रभु यीशु उनके विश्वास को दृढ़ करते हैं। आज वही प्रभु हमसे भी यही कहते हैं कि मैं तुम्हारे द्वारा सारे कार्य करूंगा। जिस तरह पिता मेरे द्वारा कार्य करता है उसी तरह मैं तुम्हारे द्वारा कार्य करूंगा। मात्र तुम्हें एक उपकरण बनना है, मेरा एक शस्त्र बनना है, औजार बनना है, समर्पित होना है, अधीन होना है। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं तेरे पवित्र वचनों के लिए। आज के दोनों संतों के लिए धन्यवाद देते हैं, फिलिप और याकूब के लिए, जिन्होंने अपना जीवन पूरी तरह से तुझे समर्पित किया और तेरे लिए अपने आप को अर्पित किया। हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, तू हमारे जीवन में भी कार्य कर और विश्वासी को तू इस्तेमाल कर।
तेरे पिता के उस महान प्रेम को प्रकट करने के लिए, सामर्थ्य को प्रकट करने के लिए, महिमामय कार्यों को प्रकट करने के लिए हर विश्वासी को और मसीही को इस्तेमाल कर। हमारी प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।